हेलो गाईस टेक्नो फाहद में आप लोका स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ फैनेशियल इंडस्ट्री के बारे में इस लोकडॉन से फैनेशियल इंडस्ट्री में क्या तभाही आ सकती है तो जैसे कि दोस्तों मैंने दो दिन पहले एक पोल दिया था शटरडे को मैंने एक सवाल किये था मैंने पूंचा था सभी से कि जो है क्या आपको इस Όल डॉंसे फैनेशियल सर्विसे घ्यान कहा था कि नहीं मुझे लॉट व्यू नहीं दोस्तों बताएंगे कि लोकडॉन से future में क्या effect पढ़ेगा financial industry में तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर last तक देखिएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप से भी लोग जानते हैं COVID-19 जैसे कि पूरी दुनिया जंग कर रही है और इसमें हमारा देश भी शामिल हो गया है हमारे देश में समझ लिए 3 माई तक जो lockdown लगा रहेगा तो पूरे 40 दिन हो जाएंगे total lockdown को लगे हुए अब इस 40 दिन में हमारे एकनौमी पे क्या effect पढ़ेगा जो हमारी financial industry है इन पे तो बहुत बुरा असर पढ़ने वाला है और future में भी काफी time इनको लग जाएगा अपने stand पे खड़े होने में तो हम बात कर लेते हैं financial industry में क्या तबाही आएगी इस lockdown को हटने के बाद भी तो सबसे पहले आप ध्यान में रखिए इस lockdown के वज़े से जो company बंद है उसी में loss हो रहा हमारी economy गिर रही है अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जो financial industry में जो आपको moratorium की facility मिली है जो भी आपका loan वगरा चल ला हो अब इसमें जो moratorium की facility आपको मिली है 31 माई तक हो सकता हो इसको आगे बढ़ा भी सकते हैं क्योंकि अगर lockdown आगे बढ़ेगा तो हो सकता है इसको बढ़ाया जाए में अब इसमें होगा क्या अब जो riches है जिनी अपना bank balance थोड़ा बहुत बना के रखा है जो अपने ठीक ठाक अपना bank balance बना है जिनको कोई problem नहीं हो रही है वो अपनी M.I.Pay कर सकते हैं वो अपनी pay करते भी रहेंगे लेकिन जिनके पास नहीं है जो रोज खाते हैं रोज क क्योंकि इसमें 50% लोग जो है इसमें EMI हो सकता हो पे करें और 50% लोग lockdown के बाद भी EMI पे करने की condition में नहीं होगे तो इससे मान के चली इनको recover करने में ही इनको 6 मेने साल भार इसको recover करने में लग जाएगा तो कि ये पूरे इंडिया में ये इस्तिथी है कि कि किसी भी person से जो है EMI नहीं ली जारी तो आप ये सोच सकते होंगे कि डेली अगर इंडिया में जितनी भी EMI recover होती है डेली है कितना अर्बो खरबो के जो है recover होता होगा EMI पे जो company होती है लेकिन यहां पे अभी 31 माई तक तो ये रहेगा 31 माई के बाद क्या आपको लगता है जो middle class के ज लोग EMI नहीं पे करेंगे उसमें कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इसी का फाइदा उठाएंगे fraud करेंगे कि मतलब EMI वो देंगे नहीं लेके भाग जाएंगे तो इसमें काफी मतलब बड़ा नुकसान आने वाला industry में आपको धियान में रखना है तो इससे जो लोन वगार की होगी जो भी 10,000, 20,000, 50,000 वो इस 40 दिन मतलब मान के चली 2 मेहने, 3 मेहने, 4 मेहने में खर्चा हो जाएंगे कि इसके बाद आइसा नहीं कि लोगडाउन हटेगा उसके बाद फिर से काम वैसे ही चालू हो जाएंगे इसके बाद भी काफी problem आने वाली है इसमें ऐसा भी हो समझ लिए कि हमारी economy घटी जा रही है जिसके वएसे हमारे आने वाले future में महंगाई बहुत जादा होगी उससे भी काफी लोगों को problem होगी तो इस चीज का भी धियान रखिएगा अभी स्पीरियड में होगा क्या सबसे पर्ली चीज आपको ये धियान में रखना है कि इस lockdown online भी आपका यहाँ पे हो जाएगा reject इसमें क्या problem है किस वज़े से इसको रोका गया है तो कि अब आप जैसे की जानते हैं कि यहाँ पर EMI किसी से कोई भी financial industry किसी से EMI अपनी नहीं ले रही है यहाँ तक कि create call की जो EMI उस पर भी moratorium की facility दे दी गई है तो उससे होगा क्या अ इसमें आप यह चलिए 50 या 60 50-60% लोग कहो दें या कहो जिनके हालात अच्छे होंगे वही EMI पे करेंगे जिनके हालात अच्छे नहीं होंगे वह EMI पे नहीं करेंगे चाहे वह bouncing लगे फिर क्योंकि उनको अपनी रोजी रोटी देखना है उनको यह नहीं देखना है civil कहा जा रहा है क्या जा रहा है bouncing लगे की bouncing लग जाए अगर वह देने की condition में नहीं होंगे तो वह नहीं देंगे यह सब एफेक्ट पड़ेगा किस पर financial industry पर इसा बैंकों को और जितने भी company हैं इनको यह सब जहिलना पड़ेगा तो यहां क्योंकि यह सब unsecure loan होते हैं और यहां apply करेंगा ऐसा नहीं कि lockdown तक यह बंद रहेगा lockdown के बाद भी कहिए 6 महीने साल बर तक आपके call जो है 90% आपके application reject हो क्योंकि यहां पे इनको अभी यह 40 दिन का भी तो लोग डॉन हो जाएगा अगर इसकी date बढ़ती है इससे काफी और जादा effect पलता जाएगा तो आप यह मान करने से एक साल लग जाएगा तो इसलिए आप यह सोच के चली जब तक यह recover अपने stand पर खड़े नहीं हो जाएंगे जब तक यह लोग नया loan देने में भी कत्राइंगे तो इसलिए हो सकता हो आपकी application reject की जाए और यहां पर यहां पर यह भी हो सकता है कि आपको जो है कोई जैसे कि आपका credit card है credit card पर आपको जैसे 6 मैने बाद limit increase का offer मिलता है तो हो सकता हो यह सब offer अभी आपको ना मिलें 2-4 मैने 6 मैने तक यह offer आपको ना मिलें जब तक यह लोग अपनी company को मतलब अपने stand पर खड़ा नहीं कर देंगे जब तक कि जो है यह लोग हो सकता हो आपको कोई भी जो है limit increase का offer ना दें कोई personal loan का offer ना दें तो इस चीज़ को भी आपको धियान में रखना है चाहे हो credit card का हो चाहे हो बजाज find serve का हो चाहे हो zest money का किसी भी company का आपका loan हो यह आपकी limit increase का offer हो तो यहाँ पे आपको यह problem भी देखने को मिल सकती है कि आपको limit increase का offer ना मि 20% application reject होगी मान के चलिए 6 मैंने साल भर तक यह problem हो सकती है क्योंकि इस से काफी बुरा effect पढ़ने वाला इस lockdown और इस coronavirus की वज़े से lockdown लगा इस lockdown से हमारे देश पे काफी बुरा असर पढ़ने वाला है तो अब हम बात कर लेते हैं इस lockdown में आपको क्या करना चाहिए आपको इस आप सिर्फ इस चीज़ को धियान में रखिए कि इस lockdown या coronavirus आने से पहले हमारे देश की एकनौमी पहले सही इतनी खराब हो चुकी थी लेकिन अप यह lockdown हटने के बाद भी हमारे देश की एकनौमी काफी बुरी हो जाएगी और इस condition में आपको हो सकता हो कि जो है रोज मर्रा क समान में भी जो है महेंगाई देखने को मिल सकती है तो इस चीज़ का ध्यान में रखिए क्योंकि आप यह अच्छी तरह से जान गाएं कि lockdown के बाद भी हमारे देश का काफी बुरा हार होगा काफी महेंगाई बढ़ जाएगी तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखते इमाई पे करने की condition मिनी होगा ऐसा नहीं कि lockdown जाएगा उसके बाद जून का महीना आएगा लोग फिर से काम करने लगेंगे अभी ऐसा कुछ नहीं होगा अभी हो सकता हो lockdown की date फिर से बढ़हा दी जाए उसके बाद हटने के बाद भी वैसा जो है भी मुकमल तरीके से काम न काफी लोग तूटे हुए होंगे इसकी इस condition में बिजनिस जादा चलेगा नहीं तो इसमें काफी problem आएगी आपको थोड़ा ध्यान में रखना है कि फुदूल खर्चा मत करें और इस सब चीजों का ध्यान में रखें दोस्तों यह थी कुछ बाते जो financial industry में काफी बड़ा लिए होगी अगर help मुलिए तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अगर आप चैनल पे ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए तो नेक्स वीडियो में फिर मिलते हैं जब तक लिए अपना खयाल रखें गुडबाई टेक केर